नमस्कार, मैं हूँ अभिषेक चतुर्वेदी। धर्म कर्म में आप सभी का स्वागत है। नजर डालते हैं पंचांग पर।
रविवार 26 मई 2024, शुभ विक्रम संवत 2081, संवत्सर का नाम कालयुक्त, शाके संवत 1946, हिजरी संवत 1445, मुस्लिम मास जिलकाद 17, अयन उत्तरायण, ऋतु ग्रीष्म, मास ज्येष्ठ, पक्ष कृष्ण।
बताते हैं आपको आज कौन सी तिथि है और पंचांग के मुताबिक यह आपके लिए क्या फलदायी है।
शुभ तिथि तृतीया जया संज्ञक तिथि सायं छह से सात बजे तक, तदंतर चतुर्थी रिक्ता संज्ञक तिथि प्रारंभ हो जाएगी। तृतीया तिथि में अन्नप्राशन, गान विद्या, सीमंत कर्म, चित्रकारी तथान्य मांगलिक कार्यादि शुभ व सिद्ध होते हैं, पर मांगलिक कार्यों के लिए अभी समय शुद्ध नहीं है।
जानिए पंचांग के अनुसार आज कौन सा नक्षत्र है, नक्षत्रों का कैसा योग बन रहा है, ये क्या फलदायी हो सकते हैं।
नक्षत्र मूल तीक्ष्ण व अधोमुख संज्ञक नक्षत्र पूर्वाहन दस बज के छत्तीस मिनट तक, तदंतर पूर्वाषाढ़ा उग्र व अधोमुख संज्ञक नक्षत्र है। मूल गंडांत संज्ञक नक्षत्र भी है। मूल नक्षत्र में कुआँ, बावड़ी व कृषि संबंधी कार्य और पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र में उपरोक्त कार्यों सहित विग्रह और साहसिक कार्य आदि सिद्ध होते हैं।
पंचांग में आज के योग पर नजर डालें तो आज कौन-कौन से योग बन रहे हैं, इनमें विशिष्ट योग कौन सा है ये भी आपको बताते हैं।
योग साध्य नामक नैसर्गिक शुभ योग प्रातः साढ़े आठ बजे तक, तदंतर शुभ नामक नैसर्गिक शुभ योग है। विशिष्ट योग सर्वार्थ सिद्धि नामक शुभ योग सूर्योदय से पूर्वाहन दस बजकर छत्तीस मिनट तक, तदंतर सायं छह से सात बजे तक राजयोग नामक शुभ योग रहेगा। करण वणिज नामकरण प्रातः छह बजकर तैंतीस मिनट तक, तदुपरांत सायं छह से सात बजे तक भद्रा व इसके बाद बव बालवादिक करण होंगे।
नजर आज के व्रतोत्सव, त्योहार और विशेष आयोजनों पर भी डाल लेते हैं।
व्रतोत्सव आज चतुर्थी व्रत चंद्रोदय जयपुर में रात्रि दस बजकर चौदह मिनट पर, मां आनंदमयी जयंती तथा गंडमूल प्रातः दस बजकर छत्तीस मिनट तक है।
और अब जानिए ज्योतिषियों के मुताबिक पंचांग में चंद्रमा की स्थिति क्या रहने वाली है। राहुकाल और दिशाशूल के बारे में भी जानिए।
चंद्रमा चंद्रमा धनु राशि में संपूर्ण दिवारात्रि।
दिशाशूल, रविवार को पश्चिम दिशा की यात्रा में दिशाशूल रहता है। चंद्र स्थिति के अनुसार आज पूर्व दिशा की यात्रा लाभदायक व शुभप्रद है। राहुकाल मध्यमान से सायं साढ़े चार बजे से सायं छह बजे तक राहुकाल वेला में शुभ कार्यारंभ यथासंभव वर्जित रखना हितकर है। वार कृत्य कार्य। रविवार को सामान्य रूप से राज्याभिषेक, उत्सव, गाना बजाना, नई सवारी, वायुयान आदि का प्रयोग, यात्रा, नौकरी, पशु क्रय विक्रय, सोना, तांबा, ऊन काष्ठ संबंधी कार्य, औषध व जड़ी बूटी आदि का संग्रह व प्रयोग, शिक्षा दीक्षा, लेना देना, अस्त्र शस्त्र व अग्नि संबंधी कार्य, न्यायिक परामर्श तथा यज्ञादि मंत्रोपदेश आदि कार्य करने योग्य हैं।
तो आइए बढ़ते हैं एक और महत्वपूर्ण विषय की ओर और जान लेते हैं शुभ मुहूर्त और श्रेष्ठ चौघड़िए के बारे में।
शुभ मुहूर्त, उपर्युक्त शुभाशुभ समय, तिथि, वार, नक्षत्र व योगानुसार आज मूल नक्षत्र में आठवां पूजन, पुंसवन व सीमंत कर्म आदि से यथा आवश्यक शुभ मुहूर्त है। श्रेष्ठ चौघड़िए आज प्रातः सात बजकर बीस मिनट से दोपहर बारह बजकर चौबीस मिनट तक क्रमशः चर, लाभ व अमृत तथा दोपहर बाद दो बज के पाँच मिनट से अपराह्न तीन बजकर छियालीस मिनट तक शुभ के श्रेष्ठ चौघड़िए हैं एवं दोपहर ग्यारह बजकर छप्पन मिनट से दोपहर बारह बजकर पचास मिनट तक अभिजीत नामक श्रेष्ठ मुहूर्त है जो आवश्यक शुभ कार्यारंभ के लिए अत्युत्तम है।
और अब आपको बताते हैं जिन बच्चों का जन्म आज हुआ है, ज्योतिषानुसार उन बच्चों की राशि क्या होगी और उनका स्वभाव कैसा रह सकता है।
आज जन्म लेने वाले बच्चे। आज जन्म लेने वाले बच्चों के नाम भो, भू, धा, फा, ढ़ा आदि अक्षरों पर रखे जा सकते हैं। इनकी जन्म राशि धनु है। धनु राशि के स्वामी बृहस्पति होते हैं। इनका जन्म ताम्रपात से है। सामान्यतः ये जातक बुद्धिमानी, परोपकारी, यशस्वी और अल्प क्रोधी होते हैं। इनका भाग्योदय आठवें वर्ष में होता है। धनु राशि वाले जातकों के यात्रा के संयोग बनेंगे। राशि स्वामी बृहस्पति छठे होने से शत्रु भय और खर्चा अधिक होगा।
तो पंचांग, ग्रह, नक्षत्र और चौघड़िए आदि के बारे में जाना आपने। उल्लेखनीय है कि ग्रह नक्षत्र भी उन्हीं का साथ देते हैं जो खुद की मेहनत पर भरोसा रखते हैं। आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।